नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल Universal Agrotech में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं ऐसे दो खरपतवार जो प्याज की फसल में ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Adama Dekel खरपतवार और साथ ही में डव कंपनी के गोल खरपतवार के बारे में। आज के वीडियो में हम जानेंगे डेकल और डाउ कंपनी के जो गोल है इसके अंदर क्या अंतर है, साथ ही में बात करेंगे कौन-कौन सी फसल में इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं और आखिर में बात करेंगे कि डोज की मात्रा क्या होनी चाहिए। ऐसी संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। दोस्तों, अगर हम बात करें Adama Dekel की, तो डेकल के अंदर Propaquizafop five percent plus oxyfluorfen बारह परसेंट ये दो टेक्निकल पाए जाते हैं। डेकल एक कॉन्टैक्ट और सिस्टमिक खरपतवार है। आमतौर पर इसका इस्तेमाल प्याज की फसल में खरपतवार नियंत्रित करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है या प्रयोग में लाया जाता है। डेकल प्याज की फसल में आने वाली चौड़ी पत्ती हो और जो घास होती है, इन दोनों प्रकार की जो खरपत है, खरपत को मारने में ये सक्षम है। लेकिन डेकल का प्रयोग करने से पहले एक बात हमेशा याद रखें कि मिट्टी में पर्याप्त नमी होनी चाहिए और खरपत दो से चार पत्तियों की अवस्था में हो, तभी आप इसका अच्छा रिजल्ट आपको देखने मिलेगा। वही दोस्तों, Adama Dekel की बात करें तो दो एम एल प्रति लीटर पानी के साथ आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। अगर एकड़ की बात करें तो एकड़ के लिए चार सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। वही दोस्तों, डव कंपनी के गोल के बारे में बात करें तो इसके अंदर Oxyflurofen 23.5% ec नामक टेक्निकल पाया जाता है। आमतौर पर ये टेक्निकल प्याज की फसल में आने वाली जो चौड़ी पत्ती होती है, चौड़ी पत्ती को, चौड़ी पत्ती वाली जो खरपत होती है उसे हटाने के लिए, उसे नियंत्रित करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। वही इसकी डोज की बात करें तो 170 से 340 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही में बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलें। तब तक के लिए नमस्कार।